तो फाइनली दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चल रही सुपरस्टार Ajay Devgan की फिल्म औरों में कहा दम था, Janhavi Kapoor की फिल्म उलझ और मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की फिल्म डेडपुल 3 के Box Office Collections अपडेट होकर आ चुके हैं। और दोस्तों ये सभी फिल्में आज बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल कर रही है ये इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। साथ ही साथ बात करने वाले हैं दोस्तों यहाँ पर साउथ इंडियन बिगिस यानी कि दोस्तों पुष्पा 2 के क्लाइमेक्स सीक्वेंस से जुड़ी बड़ी अपडेट के बारे में, Jr NTR की फिल्म देवरा के नए सॉन्ग के बारे में और कन्नड़ा सिनेमा की मच अवेटेड फिल्म मार्टिन के ट्रेलर के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको इन तीनों ही पैन इंडिया फिल्मों में किस फिल्म का सबसे ज्यादा इंतजार है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं फटाफट Box Office Collections के बारे में। तो दोस्तों Ajay Devgan की फिल्म औरों में कहां दम था इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपना दम तोड़ चुकी है। और दोस्तों इस फिल्म ने जहां अपने तीन दिनों के वीकेंड में साढ़े छह करोड़ रुपए कमाए थे, तो वहीं दोस्तों कल ये फिल्म मंडे को एक करोड़ रुपए ही कमाने में कामयाब रही है। आज के कलेक्शंस में दोस्तों इस फिल्म की एक और ड्रॉप देखने को मिल रहा है और ये फिल्म आज लगभग 90 लाख रुपए के आंकड़े को टच करती हुई नजर आ रही है, जिससे कि इस फिल्म का टोटल साढ़े आठ करोड़ रुपए का इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर हो चुका होगा और लगभग साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए ये फिल्म दुनिया भर में कमा चुकी होगी। और में कहा दम था दोस्तों दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी डिजास्टर बन चुकी है। Janhavi Kapoor की फिल्म उलझ को दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इसी हफ्ते रिलीज किया गया है और दोस्तों ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर औरों में कहा दम था की ही तरह ट्रेंड करती हुई नजर आ रही है। एक फीमेल सेंट्रिक फिल्म होने की वजह से दोस्तों इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर जहां अपने तीन दिनों के वीकेंड में साढ़े पांच करोड़ रुपए कमाए थे, लेकिन दोस्तों कल इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो Ajay Devgan की फिल्म से तो बेटर रहे और इस फिल्म ने एक करोड़ बारह लाख रुपए की कमाई कल अपने चौथे दिन की है। आज ये फिल्म दोस्तों लगभग एक करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर रही है। ऐसे में दोस्तों इस फिल्म के भी जो कलेक्शन है वो लगभग सात करोड़ साठ लाख रुपए के आंकड़े को आज पार कर चुके होंगे। ये फिल्म भी दोस्तों बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप फिल्म साबित हुई है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर हॉलीवुड की बिगी डेडपुल 3 के बारे में, तो दोस्तों बताते चले आपको कि डेडपुल 3 जिसने कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले तीन दिनों के वीकेंड में सड़सठ करोड़ रुपए कमाए थे, अपने पहले हफ्ते में एक सौ दस करोड़ रुपए कमाए थे। ये फिल्म दोस्तों वीकडेज में भी काफी अच्छी कमाई कर रही है और इस फिल्म के जो अपने सेकंड मंडे के जो Box Office Collections निकल कर आए हैं वो इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ रुपए के हैं। तो वहीं दोस्तों ये फिल्म आज अपने दूसरे मंगलवार यानी कि बारहवें दिन भी लगभग दो करोड़ सत्तर लाख रुपए कमा रही है। ऐसे में इस फिल्म का टोटल एक सौ सोलह करोड़ रुपए का इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर हो चुका होगा। वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों ये फिल्म 960 मिलियन डॉलर के आंकड़े को पार कर चुकी है, यानी कि लगभग आठ हजार करोड़ रुपए से भी ज्यादा की कमाई कर चुकी है। जल्द ही दोस्तों ये फिल्म दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर इस साल की बिगेस्ट ग्रोसर बन जाएगी। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर फिल्म देवरा के सेकंड सिंगल के बारे में, तो दोस्तों Jr NTR की मच अवेटेड फिल्म देवरा का दूसरा गाना धीरे धीरे रिलीज कर दिया गया है, जिसे कि हिंदी में ऑडियंस की तरफ से अच्छा रेस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आ रहा है। फिल्म के गाने में दोस्तों आपको Jr NTR और Janhavi Kapoor की ब्यूटीफुल केमिस्ट्री देखने को मिल रही है। Janhavi Kapoor दोस्तों गाने में काफी गॉर्जियस और ब्यूटीफुल नजर आ रही है, तो वहीं दोस्तों एनटीआर भी गाने में हैंडसम नजर आ रहे हैं। यह फिल्म दोस्तों इस साल रिलीज होने वाली है, जिसे कि सितंबर के मंथ में रिलीज किया जाना है। हालांकि दोस्तों इस गाने को सुनने के बाद मानी के हिते सॉन्ग की याद आ जाती है, जिसकी वाइब सेम है। ऐसे में दोस्तों इस गाने को ऑडियंस कितना पसंद करती है ये भी देखना होगा। देवरा दोस्तों एक पैन इंडिया फिल्म है जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कई सारे रिकॉर्ड्स बना सकती है और Jr NTR के लिए हिंदी में अपने दरवाजे खोल सकती है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर फिल्म पुष्पा 2 से जुड़ी बड़ी अपडेट्स के बारे में, तो दोस्तों बताते चले आपको कि कल ही इस फिल्म के मेकर्स ने कंफर्म कर दिया है कि पुष्पा 2 का क्लाइमेक्स शूट चल रहा है, वो भी हाई वोल्टेज एक्शन सीक्वेंसेस के साथ। Allu Arjun और सुकुमार के बीच में जो अनबन चल रही थी वो दोस्तों अब खत्म हो चुकी है और इस फिल्म से एक बेहतरीन एक्शन सीक्वेंस हमें देखने को मिल सकता है। इस फिल्म के क्लाइमैक्स के शूट के साथ ही दोस्तों इस फिल्म का जो एक्शन शेड्यूल है वो खत्म हो चुका होगा। फिल्म के विजुअल्स पर काम होने वाला है, क्योंकि दोस्तों ये फिल्म विजुअली काफी ग्रैंड होने वाली है और इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 6 दिसंबर को ही इस फिल्म को अब रिलीज किया जाएगा। दोस्तों Allu Arjun के साथ साथ इस फिल्म में आपको ब्यूटीफुल रश्मिका मंदाना और फहद फाजिल भी नजर आएंगे। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म में कई सारे एक्शन सीक्वेंसेस जापान, चाइना और इंडिया में दिखाए जाएंगे। ऐसे में दोस्तों Pushpa 2 Indian box office पर क्या कमाल करती है ये देखना लाजमी होगा। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर मार्टिन के ट्रेलर के बारे में, तो दोस्तों Dhruva Sarja की इस फिल्म का कल ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है, जो कि फैंस के लिए अच्छा नजर आ रहा है। इस 3 मिनट के ट्रेलर में दोस्तों आपको विजुअली ग्रैंड सीक्वेंसेस और एक्शन देखने को मिल रहे हैं। Dhruva Sarja के लुक्स और उनका एक्शन फिल्म में गजब का होने वाला है। बॉडी लैंग्वेज से तो दोस्तों वो इस फिल्म में एक गुंडे और एक बेहतरीन एक्टर की तरह नजर आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों उम्मीदें हैं कि ये फिल्म सिर्फ उनके फैंस को ही नहीं पसंद आए, बल्कि दोस्तों इस फिल्म को जितनी बड़ी रिलीज की जा रही है उतने लोग इस फिल्म को पसंद करें। ये फिल्म दोस्तों हिंदी, तेलुगु, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा के अलावा रसिया, जापानीज, चाइनीज और कई सारी और भी बड़ी भाषाओं में रिलीज की जाएगी, जैसा कि इस फिल्म के ट्रेलर में हमें देखने को मिला है। ट्रेलर दोस्तों अच्छा है, जिसमें आपको विजुअल्स अच्छे देखने को मिलेंगे। Dhruva Sarja के लुक्स काफी अच्छे हैं। लेकिन दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल कर पाती है ये तो अब देखना ही होगा। ये फिल्म दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस के साथ साथ दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर कन्नड़ सिनेमा की सेकंड बिगेस्ट ओपनर बन सकती है, अगर इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से अच्छे रिव्यूज मिले तो। आपको दोस्तों इन तीनों ही फिल्मों में कौन सी फिल्म का सबसे ज्यादा इंतजार है, पुष्पा 2, देवरा या फिर मार्टिन का? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और दोस्तों इसी तरह की फटाफट बॉक्स ऑफिस अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय।